Dear student, welcome to the Universal. प्रश्नावली 4.3 का से और मैं सारे क्वेश्चन को अच्छे से एक्सप्लेन करूंगा। आप प्लीज़ लास्ट तक बने रहिए और आप डिफरेंस देख पाएंगे कि हाँ किस तरह से मैं पढ़ाता हूँ और किस तरह से दूसरे टीचर पढ़ाते हैं। ठीक है, अगर आपको समझ में नहीं आएगा तो कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा और दोबारा मत देखिएगा। ठीक है, मैं गारंटी के साथ बोलता हूँ कि आपको पक्का समझ में आएगा और ऐसे समझ में आएगा कि आप कभी नहीं बोल सकते हो। ठीक है, कि किस तरह से क्वेश्चन को अप्रोच करते हैं। सातवां क्वेश्चन है, दो संख्याओं के वर्गों का अंतर 180 है। ठीक है, वर्गों का अंतर 180 है। उसमें क्या है, छोटी संख्या का वर्ग बड़ी संख्या का आठ गुना है। ठीक है, तो दोनों संख्याएं ज्ञात कीजिए। क्वेश्चन को बढ़िया से समझना पहले। अगर आपको क्वेश्चन, कोई भी क्वेश्चन बनाते हैं, अगर समझ में नहीं आता तो दो बार पढ़िए आप उस क्वेश्चन को और अच्छे से पढ़िए। अगर घर में पढ़ते हैं तो थोड़ा लाउड होके पढ़िए ताकि आपको उसकी जो भाषा है अच्छे से दिमाग में आए। क्या होता है कि अगर आप मन ही मन पढ़ते हैं ना तो ऐसे में क्वेश्चन को और बहुत सारे दिमाग में कुछ कुछ ना कुछ चलता है, जिसके कारण क्वेश्चन को आप पकड़ नहीं पाते हो, कैच नहीं कर पाते क्वेश्चन की भाषा को। तो अगर जोर से पढ़ोगे तो क्वेश्चन समझ में आएगा। कहता है दो संख्याओं के वर्गों का अंतर, ठीक है, कोई दो संख्या है उसके अगर एक्स वाई मान लेते तो x square minus y square एक सौ अस्सी, लेकिन वाई स्क्वायर यहाँ पे नहीं आएगा। ठीक है, वो मैं ऐसे समझा रहा हूँ। दो संख्याओं के वर्गों का अंतर एक सौ अस्सी है, छोटी संख्या का वर्ग, ठीक है, बड़ी संख्या का आठ गुना है। ठीक है, दोनों संख्या ज्ञात कीजिए। अब बनाते हैं। क्वेश्चन नंबर कितना था, सेवन्थ। ठीक है, माना दोनों संख्या मान लेते हैं पहले। माना क्या था हमारा, बड़ी संख्या कोई मान लेते हैं इज इक्वल टू एक्स, ठीक है, एवं छोटी संख्या कुछ y मान लेते हैं, बाद में हम लोग एक वेरिएबल में कर लेंगे। ठीक है, तो क्या दिया हुआ है प्रश्न से, छोटी संख्या का वर्ग बड़ी संख्या का आठ गुना, मतलब छोटी संख्या का वर्ग बड़ी संख्या का आठ गुना है। ठीक है, ये हो गया हमारा। एवं क्या दिया हुआ है, दोनों संख्याओं के वर्गों का अंतर। वर्गों का अंतर तो बड़ी संख्या माइनस छोटी संख्या का वर्ग होगा, ऐसा नहीं कि छोटी संख्या का वर्ग माइनस बड़ी संख्या का वर्ग, ऐसा नहीं है। बड़ी संख्या का वर्ग माइनस छोटी संख्या का वर्ग इज इक्वल टू 180 है, ठीक है। इसको अगर इक्वेशन वन मान ले, इक्वेशन टू मान ले, देखिए ये आप एक वेरिएबल में भी रख के बना सकते थे, लेकिन वो थोड़ा सा आपको समझना मुश्किल होता है। इसमें क्या करेंगे, डायरेक्ट यहाँ से एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर का वैल्यू क्या है, eight x, direct value put कर देंगे वन एट्टी, लिखेंगे समीकरण एक से। अब यहाँ पे x square minus eight x minus one eighty is equal to zero. क्या करेंगे, द्विघाती सूत्र से x is equal to plus sorry minus b plus minus b square minus four a c divided by two a. यहाँ पे b is equal to कितना है, माइनस एट है, प्लस माइनस माइनस एट का square minus four into a का वैल्यू वन है और c का वैल्यू माइनस वन एटी, ठीक है, divided by two into one is equal to eight plus minus चौंसठ प्लस अठारह चौका बहत्तर, सात सौ बीस डिवाइडेड बाय टू। इतना तक समझ में क्लियर है। एट प्लस माइनस ये हो गया हमारा चार आठ सात सौ चौरासी, ये हो जाएगा आठ प्लस माइनस किसका हुआ है, अट्ठाईस का वर्ग होता है सात सौ चौरासी डिवाइडेड बाय टू। तो यहाँ पे एक बार प्लस में एक बार माइनस में, plus twenty eight by two या eight minus twenty eight by two. तो यहाँ से हो जाएगा हमारा अट्ठाईस आठ छब्बीस तेरह हो गया, सोलह छत्तीस है ना, अठारह हो जाएगा सॉरी, या माइनस बीस बाई टू। तो ये हो गया अठारह या माइनस दस। अब देखेंगे माइनस दस वैलिड है या नहीं है, ठीक है। आप क्या करेंगे, ये हो गया हमारा x का वैल्यू, मतलब बड़ी संख्या या तो अठारह होगा या तो माइनस दस होगा, लेकिन माइनस दस होगा या नहीं होगा अभी देखते हैं। X is equal to अट्ठारह क्या था यहाँ पे हमारा, यहाँ देखिए छोटी संख्या का जो वर्ग है बड़ी संख्या का आठ गुना है, तो y square is equal to आठ गुना अठारह, ठीक है। तो यहाँ से y square is equal to एक सौ चौवालीस, y is equal to इधर स्क्वायर रूट में जाएगा, देखिए जब भी स्क्वायर रूट होता तो प्लस माइनस होता, इसका मतलब प्लस माइनस बारह। अब x is equal to minus ten पे देखेंगे, y square is equal to eight into minus ten, ठीक है, तो y square is equal to minus अस्सी, और आप जो है माइनस रूट का वैल्यू नहीं निकाल सकते, इसलिए ये अमान्य हो गया, ठीक है, माइनस दस नहीं लेंगे, ठीक है। तो x is equal to अठारह पे y is equal to plus minus बारह, अतः बड़ी संख्या x is equal to अठारह, छोटी संख्या is equal to y is equal to कितना हो गया बारह, या दो चीज़ होगा, बड़ी संख्या x is equal to अठारह, छोटी संख्या माइनस बारह, ये हमारा आंसर हो गया, ठीक है। अब आठवां क्वेश्चन देखते हैं, आठवां नंबर का क्वेश्चन। क्वेश्चन पढ़ लीजिए पहले, क्वेश्चन को पढ़ना है पहले, अच्छे से समझ लेना है, उसके बाद बनाना है। एक रेलगाड़ी एक समान चाल से 360 किलोमीटर की दूरी तय करती है, ठीक है, सिंपल है। यदि यह चाल 5 किलोमीटर पर आवर अधिक होती तो वह उसी यात्रा में एक घंटा कम समय लेती। रेलगाड़ी की चाल ज्ञात कीजिए, ठीक है। क्वेश्चन आपने समझ लिया, पढ़ लिया। एक रेलगाड़ी 360 किलोमीटर की दूरी तय करती है एक समान चाल से। अगर हम लोग मान लेते कि x kilometre पर आवर है तो ये कितना टाइम लेता हमारा, क्या होता है, चाल बराबर दूरी बटे समय, ठीक है। तो समय निकालने के लिए इधर दूरी बटे चाल हो जाता है, तो 360 डिवाइडेड बाय एक्स, ठीक है, ये आपका कुछ टाइम लेता। लेकिन क्या बोलता है कि अगर चाल को पाँच किलोमीटर पर आवर अधिक कर दिया जाए, मतलब कि एक्स प्लस फाइव कर दिया जाए, तो दोनों का जो यात्रा में अंतर होगा एक घंटा कम समय लेगा। मतलब कि ये एक्स से चलेगा तो ज़्यादा टाइम लेगा, अगर एक्स से एक्स किलोमीटर पर आवर के हिसाब से चल रहा है तो चार घंटा ले रहा है, अगर x plus five kilometre per hour के हिसाब से चलेगा तो तीन घंटा लेगा। इसका कहने का ये मतलब हुआ इस तरह का, ठीक है। तो क्वेश्चन देखते हैं, सिंपल है, कुछ नहीं है, भारी नहीं है, कुछ नहीं, आपको बनाना है, आप समझ जाएंगे। माना रेलगाड़ी की चाल is equal to x kilometre per hour, ठीक है। प्रश्नानुसार, और यहाँ पे लिख देते हैं, जानते हैं या चाल बराबर, चाल बराबर दूरी बटा समय, ताकि समझ में आए कि हाँ क्वेश्चन इस तरह से बना है, ठीक। प्रश्नानुसार क्या है कि 360 किलोमीटर, 360 किलोमीटर, ये देखिए यहाँ पे, यहाँ से लेके यहाँ तक 360 किलोमीटर है, ठीक है, ए टू बी ये दूरी तय करता है। मान लो ये एक्स किलोमीटर पर आवर के हिसाब से है, तो टाइम, टाइम कितना लगेगा इसमें, 360 डिवाइडेड बाय एक्स। फिर कहता है कि 360 सेम डिस्टेंस है, वही दूरी है, लेकिन क्या करता है ये चाल को बढ़ा देता है, एक्स प्लस फाइव कर देता है। तो ये भी टाइम है, ये भी टाइम है, लेकिन ये अगर पाँच घंटा लेता तो ये चार घंटा लेता, तो इसका मतलब क्या, डिफरेंस is equal to one है, वन आवर दिया हुआ क्वेश्चन में, ठीक है। तो यहाँ से हम लोग अब इसको सिंप्लीफाई करेंगे, तो x प्लस फाइव से इसको मल्टीप्लाई करना है। क्यों, आप लोग भिन्न का जोड़ घटाव जानते हैं, वही है x into x plus five नीचे में है, तो अगर इससे इसको इसमें डिवाइड करेंगे तो x प्लस फाइव हो जाएगा, ठीक है। तो उससे मल्टीप्लिकेशन होगा 360 से, तो 360 एक्स प्लस इसको पाँच से मल्टीप्लाई कीजिए, पाँच जीरो जीरो छः पंचे तीस, तीन पाँच से पंद्रह, तीन अठारह, माइनस तीन सौ साठ एक्स इक्वल टू वन। यहाँ से ये कैंसिल, अठारह सौ ये उधर चला जाएगा, मल्टीप्लाई कर लीजिए x square plus five x, X square plus five x minus अठारह सौ इज इक्वल टू ज़ीरो, ठीक है, इतना तक है। अब क्या करेंगे हम, द्विघाती फॉर्मूला से x is equal to minus b plus minus को रट लेना ये फॉर्मूला को, four A C divided by two A. यहाँ b का वैल्यू माइनस पाँच, बी पाँच का स्क्वायर माइनस फोर इंटू ए का वैल्यू वन माइनस अठारह सौ, टू इंटू वन, ठीक है, माइनस फाइव प्लस माइनस पच्चीस, यहाँ प्लस अठारह चौके बहत्तर सौ, माइनस फाइव प्लस माइनस बहत्तर सौ पच्चीस। तो ये किसका हो जाएगा हमारा, बहत्तर सौ पच्चीस है, पचासी का हो जाएगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि आठ नौ बहत्तर, बहत्तर सौ पचासी, ये का इसका भी फॉर ये होता है, फॉर्मेट होता है, ठीक है। तो वो अगर मांगना है कोई भी, जैसे पचहत्तर का स्क्वायर निकालना है तो अगर कोई भी पाँच से एंडिंग होगा उसका स्क्वायर निकालना तो पहले वाला का दूसरे, जैसे सात है तो आठ से मल्टीप्लाई कर देंगे, आठ से सात ही छप्पन, छप्पन सौ पच्चीस हो जाएगा। इसी तरह से पचासी का स्क्वायर करना है तो आठ नमा बहत्तर सौ पच्चीस। इसी तरह से पैंसठ का करना है तो छः से एक बढ़ा करके सात, छः सत्ता बयालीस, सौ पच्चीस, ठीक है, इस तरह से होता है। मैं बता दिया बस आपकी जानकारी के लिए। प्लस पचासी डिवाइडेड बाय टू या माइनस फाइव माइनस पचासी डिवाइडेड बाय टू, तो यहाँ से अस्सी बाय टू या माइनस नब्बे बाय टू, चालीस या माइनस पैंतालीस। लेकिन क्या है, चाल है तो ये अमान्य हो जाएगा। क्यों? क्योंकि चाल हमेशा पॉजिटिव में होगा। अतः रेलगाड़ी की चाल x kilometre per hour equal to forty kilometre per hour.
ठीक है। तो मेरे प्यारे स्टूडेंट, आप सभी को कैसा लगा ये वीडियो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिखिए और लाइक कीजिए, और जो सब नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबा लीजिए ताकि जो भी मैं वीडियो डालूँ आपको उसके नोटिफिकेशन मिल जाए और आप उससे फ़ायदा उठा सको। अगर आप नए हो तो प्लेलिस्ट में जा कर के सारे वीडियो देख सकते हो, मैंने अच्छे से एक्सप्लेन किया है, आपको कोई दिक्कत नहीं होगा। अगर कोई भी दिक्कत हो तो आप जो है कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। और मैं ये सोच रहा हूँ कि प्रीवियस ईयर के जितने भी क्वेश्चन हैं, मैथ के हो या मतलब हिस्ट्री या साइंस के हो, तो वो मैं लेके आऊँ। अगर आप चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए कि हाँ मैं इस सब्जेक्ट का चाहता हूँ तो मैं उस पर वीडियो बनाऊँगा। Thank you very much.